कैसे हैं मेरे प्यारे विद्यार्थियों, मैं हूं अभिनव तुषांशु पांडे और Abhipsa की पूरी टीम की तरफ से आपका फिर से स्वागत है। हम कर रहे हैं परीक्षाओं की तैयारी और इसको जब आप वीडियो यूट्यूब पर देखते हैं तो आपको वीडियो जो है एक तो लाइक करके सब्सक्राइब कर लेना चाहिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना चाहिए और उसके साथ साथ जो है आपका फीडबैक हमारे लिए इम्पोर्टेंट है। तो आपको जहाँ जहाँ पर समस्याएं हो रही हैं या जो जो हिस्से जो है ज़्यादा पसंद आए, इन सब के बारे में आप अगर हमको बताते रहेंगे तो उससे हमारा भी सहयोग होता रहेगा। तो आप हमको सहयोग करना बिल्कुल ना भूलें, अपने कमेंट्स जो है बिल्कुल कमेंट सेक्शन में हमें बताते रहें। चलिए आइए देखते हैं, हम लोगों ने PYQ सीरीज चालू की थी। यहाँ पर कुल मिला के सात मार्क्स के लिए हम पढ़ाई कर रहे हैं और इन सात नंबरों में आपको एक जगह एक प्रश्न जो है एक अंक का और बाकी दो प्रश्न तीन अंक के मिलेंगे। इस सिलसिले में हम लोगों ने बहुत सारी बातें की थी, हम लोगों ने ऊर्जा बैंडों के बारे में बातें की थी और अब आज हम उससे जुड़े हुए सवालों की चर्चा करने वाले हैं। तो हमारे सवाल क्या हैं, आइए देखते हैं। सबसे पहले देखेंगे कि एन प्रकार के अर्धचालक हेतु ऊर्जा बैंड के दाता ऊर्जा स्तर को दर्शाइए। अब यहाँ पर जो है हम जो है दाता ऊर्जा स्तर और ग्राही ऊर्जा स्तर इनके बारे में समझने का प्रयास करेंगे। देखिए यहाँ पर जो है एन टाइप जो है आपको समझ में आ रहा है। यहाँ पर क्या होता है कि जब यहाँ पर इलेक्ट्रॉनों की संख्या अधिक है तो ये जो इलेक्ट्रॉनों की जो अधिक संख्या यहाँ पर प्राप्त हो गई है, इसके कारण जो है संयोजक बैंड के ऊपर जो है अधिक ऊर्जावान इलेक्ट्रॉन जो है आपको यहाँ चलते हुए नजर आ जाएंगे। मतलब यहाँ पर जो है, यहाँ पर ये जो संयोजकता बैंड जो है वो ऊपर आ गया और इस ऊर्जा स्तर को जो कि अशुद्धियों के कारण है, इसे हम जो है दाता ऊर्जा स्तर कहेंगे। और अब जो है क्या हुआ कि अब जो है आ, इन इलेक्ट्रॉनों को कंडक्शन बैंड यानी कि चालन बैंड में पहुंचने के लिए आवश्यक ऊर्जा का मान जो है पहले की अपेक्षा कम हो गया। तो इस प्रकार से जो है हम क्या देखेंगे कि अशुद्धियां मिलाने से चालन ज़्यादा आसान हो गया। तो ये दाता ऊर्जा स्तर है। इसके विपरीत जो है पी टाइप सेमीकंडक्टर्स में क्या होता है, इलेक्ट्रॉन को ग्रहण करने की क्षमता बढ़ जाती है क्योंकि आपके पास में त्रिसंयोजी जो है आ, अशुद्धि मिलाई गई है और उसके कारण होलों की संख्या बढ़ गई है। तो ग्रहण करने की क्षमता बढ़ जाने के कारण यहाँ पर जो है ऊर्जा स्तर थोड़ा और नीचे आ जाता है। ये जो है चालन बैंड जो है अपने ऊर्जा की आवश्यकता से कम ऊर्जा में भी इलेक्ट्रॉनों को पकड़कर और उसके बाद में उसके द्वारा चालन करने के लिए तत्पर रहता है। ऐसी स्थिति में ये जो है आपको ग्राही बैंड दिखाई दे रहा है। ठीक है, हम लोगों ने इसके बारे में समझा। तो एन चालन के जो है अर्धचालक है तो ऊर्जा बैंड के दाता ऊर्जा स्तर को हम लोगों ने देख लिया। 2019 का यह प्रश्न है और आपके लिए जानना महत्वपूर्ण था। इसके साथ साथ हम लोगों ने देखा कि पी टाइप के और एन टाइप के अर्धचालक के लिए बहुसंख्यक आवेश वाहकों के नाम लिखिए। तो पी टाइप के जो बहुसंख्यक आवेश होंगे ये धनात्मक यानी कि होल होंगे, ठीक है, होल होंगे होल। और इसी तरीके से जो है एन टाइप की अशुद्धि मिलाने से होली हो गया था भैया, होली आने वाली है, आप लोग तैयार रहो, ठीक है। होली में आप परीक्षा दिलाएंगे और हम रंग खेलेंगे। तो एन टाइप में क्या होता है कि एन टाइप में इलेक्ट्रॉनों की संख्या अधिक है, इसलिए इलेक्ट्रॉन जो है वह मुख्य रूप से बहुसंख्यक आवेश वाहक होते हैं। 2022 का प्रश्न है और महत्वपूर्ण भी है। आगे देखेंगे, दो पीएन संधि डायोडों को जोड़कर क्या एनपीएन या पीएनपी ट्रांजिस्टर बनाया जा सकता है? तो इसका जो है उत्तर समझने से पहले हम ये देखते हैं कि आखिर बनता कैसे है। देखिए यहाँ पर जो है हम लोगों ने एक आ, ऐसा जो है सेमीकंडक्टर यानी कि अर्धचालक लिया जिसमें जो है बोरॉन फैमिली की डोपिंग अधिक है और इसके कारण जो है ये इनके पास में जो है होलों की संख्या अधिक हो जाएगी। तो ये हो गए होलों की संख्या अधिक वाले पी टाइप सेमीकंडक्टर, ठीक है। अब इसके बाद में हम लोगों ने क्या किया कि एन टाइप के सेमीकंडक्टर्स को हम लोगों ने, एन टाइप के सेमीकंडक्टर ऐसे होंगे जहां पर जो है आप एन टाइप के सेमीकंडक्टर जहां पर आप जो है नाइट्रोजन फैमिली के जो है अशुद्धियां मिलाते हैं और इनके पास में इलेक्ट्रॉनों की अधिकता होती है। अब क्या होता है कि इन दोनों को जोड़ देने पर क्या होता है कि यहाँ पर आपको डिप्लीशन लेयर यानी कि यहाँ पर एक स्तर दिखाई देता है जहाँ पर आपको ये दोनों आपस में जुड़ जाते हैं और फिर जो है इलेक्ट्रॉनों का प्रवाह थोड़ा बाधित हो जाता है। तो ये तो हो गया हमारा, क्या हो गया, ये पीएन जंक्शन हो गया, यानी कि इसको पीएन संधि डायोड कहा जा सकता है। अब जब आप एन टाइप पीएनपी या एनपीएन टाइप के जो है ट्रांजिस्टर बना रहे होते हैं तो उसमें आप क्या करते हैं कि यहाँ पर भी पी टाइप और यहाँ पर भी पी टाइप और इसमें बहुत ही पतला लेयर का जो है आप एन टाइप इंट्रोड्यूस कराते हैं। मतलब यहाँ पर भी जो है आप बना रहे हैं एनपीएन ट्रांजिस्टर, लेकिन यहाँ पर जो है आप देखिए कि इसका जो लेयर है यानी कि दूसरे प्रकार का जो है जो अर्धचालक है उसकी जो है मात्रा बहुत कम है और इन दोनों में जो है अशुद्धियों की मात्रा भी अलग-अलग होती है। तो आप अगर पीएन टाइप के डायोड जोड़कर ट्रांजिस्टर का काम करने का प्रयास करेंगे तो वह संभव नहीं हो पाएगा। 2019 का प्रश्न है और आपको जो है यहाँ पर पूरे अंक मिलने चाहिए। चलिए अब जो है अधिकतम प्रवर्तन के लिए आप ट्रांजिस्टर को उभयनिष्ठ आधार विधा और उभयनिष्ठ उत्सर्जक विधा, तो जो है हम लोग क्या करेंगे कि common base diode, common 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 base, common base का मतलब है उभयनिष्ठ आधार विधा, और जब यहाँ पर जो है आप करते हैं तो यहाँ पर जो है आपको शक्ति लाभ और ऊर्जा लाभ दोनों चीज़ें जो है अधिक प्राप्त होती हैं, इसलिए हम कॉमन बेस यूज़ करते हैं। 2019 का प्रश्न है।
अगला प्रश्न क्या है, प्रवर्धक के रूप में उपयोग के लिए आप एनपीएन या पीएनपी ट्रांजिस्टर में से किसे पसंद करेंगे? अब देखिए एनपीएन में जो है अधिकता किसकी है, इलेक्ट्रॉनों की, पी तो बीच में है, दो जगह जो है आपको एन मिल रहा है, जबकि पीएनपी में जो है होलों की संख्या अधिक है। अब आप बताइए कि किसी परमाणु में से जो है इलेक्ट्रॉनों को निकालना ज़्यादा आसान होता है या नाभिकों को? तो आपका उत्तर होगा कि नाभिक जो है वो परमाणु का जो है अभिन्न हिस्सा है, उन्हें नहीं निकाला जा सकता। इलेक्ट्रॉनों को जो है किसी भी परमाणु से निकालना ज़्यादा आसान होता है। तो आपको जो है विद्युत के चालन के लिए इलेक्ट्रॉनों की संख्या प्रचुर मात्रा में कहाँ मिलेगी, एनपीएन में, और इसीलिए जो है आप प्रवर्धक के रूप में एनपीएन को जो है चुनाव करेंगे। ये 2019 का प्रश्न है और ये भी बहुत आसान था। हम आगे बढ़ेंगे। पीएन संधि डायोड के दिष्टकारी कितने प्रकार के होते हैं और किसी एक दिष्टकारी के विद्युत परिपथ का चित्र एवं समय के साथ में निरोधी तथा निर्गत विभव का ग्राफ बनाइए। यहाँ पर देखते हैं कि भैया पीएन जंक्शन को हम लोग इस प्रकार से प्रदर्शित करते हैं, जहाँ ये धनात्मक पी और यहाँ ऋणात्मक एन है। अब इसे हम दो प्रकार से बैटरी से जोड़ सकते हैं। पहली युक्ति है जब आप बैटरी को बैटरी के धनात्मक हिस्से को धनात्मक और ऋणात्मक हिस्से को ऋणात्मक के साथ जोड़ देंगे, इसे हम क्या बोलेंगे, इसे हम फॉरवर्ड बायोस कहेंगे। इसके साथ साथ जो है अगर आप जो है ये युक्ति अपनाते हैं कि आपने ये इस तरीके से डायोड लिया और इसके जो है इसके ऋणात्मक हिस्से को धनात्मक से और धनात्मक हिस्से को ऋणात्मक से जोड़ दिया, तो इसे हम रिवर्स बायसिंग कहते हैं। तो इस प्रकार से जो है हम लोगों ने विद्युत पर दिष्टकारी जो है हम लोगों ने देख लिया। अब पीएन संधि के जो है दिष्टकारी का क्या मतलब होता है, दिष्टकारी का मतलब होता है कि जो है हम जब एसी करंट दे रहे होते हैं तो उसको जो है हम दिष्ट धारा यानी कि डीसी करंट के रूप में प्राप्त करने का प्रयास करते हैं, इसे हम दिष्टकारी कहते हैं। और इसके लिए एक परिपथ मैं आपके सामने बना देता हूँ, ये अर्ध दिष्टकारी है। और यहाँ पर देखिए, यहाँ से आपने एसी करंट दिया और इसे जो है आपने अपने जो है वांछित वोल्टेज में लाने के लिए जो है इस प्रकार से दूसरे जो है इंडक्शन कॉइल का उपयोग किया। यहाँ पर आप फॉरवर्ड बायस में जो है इस प्रकार से पीएन जंक्शन लगाएंगे और यहाँ पर जो है आपको क्या दिखाई देगा, यहाँ पर आपको आउटपुट दिखाई देगा। ये अर्धदिष्टकारी है और इसका उपयोग कैसे हो रहा है कि जब धारा बढ़ रही है उस समय में यह फॉरवर्ड बायस में रहेगा और इसके कारण जो है यहाँ पर से धारा का प्रवाह होगा, आपको यहाँ पर विद्युत विभव मिलेगा। लेकिन जब जो है ये जो है धारा घट रही होगी तब जो है यह रिवर्स बायस में आ जाएगा, इसमें से धारा का प्रवाह नहीं होगा और वो हिस्सा कट जाएगा। तो आपको जो है यहाँ पर जिस प्रकार से जो है दिष्ट धारा मतलब एसी धारा, ये जो है प्रत्यावर्ती धारा ऐसे दिखाई दे रही है, इसका आउटपुट आपको कैसा मिलेगा, इसका आउटपुट आपको ऐसा मिलेगा कि जब भी ऊपर धनात्मक हिस्सा जो है बढ़ रहा होगा तब यहाँ पर आपको धारा मिलेगी, लेकिन बीच में जो है जब वो ऋणात्मक धारा बन जाएगी तब आपको धारा नहीं मिलेगी। ये जो है हो गया अर्धदिष्टकारी, ठीक है।
अब आगे बढ़ते हैं, पीएन संधि डायोड क्या है? अग्र अभिनीत बायस में विद्युत परिपथ खींचकर इसका वीआई अभिलाक्षणिक वक्र बनाइए। हमने क्या देखा कि अग्र अभिनीत यानी कि फॉरवर्ड बायस होता है। यहाँ पर जो है हम एक विद्युत परिपथ में क्या करेंगे, हम जो है बैटरी को इस तरीके से कनेक्ट करेंगे कि धनात्मक हिस्सा जो है पी की ओर और ऋणात्मक हिस्सा एन की ओर जुड़ा रहे। ऐसी स्थिति में जो है इसमें से विद्युत धारा का प्रवाह कब चालू होगा? मान लेते हैं कि हम यहाँ पर विद्युत विभव को जो है बदल सकते हैं, तो विद्युत विभव को बदलने पर जो है इसमें विद्युत धारा का प्रवाह देखते हैं जब हमको, तो क्या होता है कि बहुत देर तक जब हम विभव बढ़ा रहे होते हैं तब भी विद्युत धारा दिखाई नहीं देती और उसके बाद में विद्युत धारा दिखाई देने लगती है। यहाँ धारा और यहाँ विद्युत विभव है। तो ये अग्र अभिनीत जो है बायसिंग के लिए जो है हमको ग्राफ मिल गया, ठीक है। तो वी आई अभिलाक्षणिक वक्र जो है हमको दिखाई दिया। 2020 का प्रश्न है, फिर 22 का प्रश्न है और 2021 में भी इसे हम लोगों ने देखा था, ठीक है। अब आगे देखते हैं पीएन संधि डायोड क्या है। पश्च अभिनीत बायस का परिपथ खींचकर इसका वीआई अभिलाक्षणिक वक्र बनाइए। फिर से जो है हम पश्च अभिनीत बायस के लिए जो है पी को ऋणात्मक और एन को धनात्मक बैटरी के हिस्से से जोड़ेंगे तो जो है यहाँ पर ऐसा दिखाई देता है, देखिए। और अब हम क्या करेंगे, जब यहाँ पर विद्युत धारा का प्रवाह हम बढ़ा रहे होंगे तो क्योंकि जो है एन टाइप है और यहाँ पर आप लोगों ने धनात्मक हिस्से से जोड़ा है, तो यहाँ से जो है मान लीजिए कि ये यहाँ पर जो है इलेक्ट्रॉनों की अधिकता जितनी भी होगी उसको ये बैटरी खींच लेगी। उसी तरीके से यहाँ पर पी टाइप है और यहाँ होलों की जितनी भी अधिकता होगी उसे जो है यह बैटरी खींच लेगी। तो अब जो है यहाँ पर इलेक्ट्रॉनों की अधिकता पहले इनको क्या करेगी, इनको सेटिस्फाई करेगी या इनको सैचुरेट करेगी, और एक बार जो है पी सैचुरेट हो जाएंगे उसके बाद में इलेक्ट्रॉनों का प्रवाह इस दिशा में होगा। इसका जो है जब हम वी आई ग्राफ बनाते हैं, यहाँ आई लेंगे यहाँ वी लेंगे, तो जैसे जैसे हम जो है परिपथ में वोल्टेज जो है विपरीत दिशा में बढ़ा रहे हैं, मतलब ऋणात्मक वोल्टेज आपको दिखाई दे रहा है, तो ये वोल्टेज बढ़ाने के बावजूद विद्युत धारा दिखाई नहीं देती और एक ब्रेकडाउन पॉइंट आता है जहाँ से हमको अचानक से बहुत ज़्यादा विद्युत धारा दिखाई देती है। तो इसको जो है हम ब्रेकडाउन पॉइंट बोलते हैं और ये इस प्रश्न का उत्तर 2022 फिर 21 में पूछा गया था, ठीक है। आगे हम देखेंगे कि दृष्टिकरण क्या है और अर्ध तरंग दृष्टकारी के रूप में पीएन संधि डायोड का वर्णन निम्नलिखित शीर्षों के आधार पर कीजिए। जाहिर सी बात है कि यहाँ पर चित्र में एक और उसके बाद में कार्यविधि में जो है आपको दो अंक मिलने वाले हैं। यहाँ क्या हो रहा है आप फिर से ध्यान देंगे, ये परिपथ हम बना चुके हैं। यहाँ देखिए कि हम लोगों ने एसी करंट को जो है यहाँ पर इनपुट ले लिया, फिर इसके वोल्टेज नियंत्रण के लिए हम लोगों ने यहाँ दूसरा जो है एक कुंडली लिया, इस कुंडली से जो है हम एक दिशा में पीएन जंक्शन को किस फॉरवर्ड में, किस बायस में रखेंगे, तो ये जो है विद्युत धारा के बढ़ने और घटने के क्रम पर निर्भर करता है। और यहाँ पर जो है जब हम प्रतिरोध लगा देंगे तो हमको जो है यहाँ आउटपुट मिलेगा, ठीक है। अब हम क्या देखते हैं कि जब एसी की धारा जो है ऊपर बढ़ रही होती है तब ये जो हमारा डायोड लगा हुआ है यह यह फॉरवर्ड बायस में रहता है, मतलब यहाँ से विद्युत धारा का प्रवाह होगा और हमको जो है इसके रिजल्ट में नीचे भी विद्युत धारा दिखाई देगी, ठीक है। लेकिन जैसे ही विद्युत धारा का मान घटने लगता है, जैसे यहाँ पर विद्युत धारा जो है हमको दिखाई दे रही है फॉरवर्ड बायस के टाइम में, लेकिन जैसे ही विद्युत धारा का नाम मान घटने लगता है उस समय में यह रिवर्स बायस में आ जाता है और धारा के प्रवाह को रोक देता है, तो यहाँ पर कोई धारा नहीं दिखेगी। और फिर जैसे ही यहाँ पर दोबारा बढ़ेगा तो हमको इस प्रकार से दिष्ट धाराएं यानी कि सिर्फ धनात्मक धाराएं दिखती हैं। हम लोगों ने इसका उत्तर दो बार देखा, प्रश्न 2022 में पूछा गया था और मुझे उम्मीद है कि आपसे जरूर बनेगा। आगे बढ़ेंगे और विद्युत परिपथ खींचकर पीएन संधि डायोड को पूर्ण तरंग दृष्टकारी की क्रिया समझाइए। और इसके बाद में पूर्ण तरंग दृष्टकारी में ज़्यादा अंतर नहीं है। हम क्या देखते हैं कि यहाँ पर जो है हम एसी सोर्स लगाएंगे और ये एसी सोर्स जो है एक कुंडली के माध्यम से होकर गुजरेगा। दूसरी कुंडली हम लोगों ने यहाँ लगाई है और यहाँ पर जो है हम अपना डायोड इस प्रकार से लगाते हैं कि वह बीच में जो है विद्युत धारा को पकड़ती है। अब यहाँ से जो है हमको क्या मिलेगा, यहाँ से देखिए जब भी जो है विद्युत धारा जो है ऊपर बढ़ रही होती है तो ऐसी स्थिति में क्या होता है कि अच्छा इसको जो है इस परिपथ को जो है हम दूसरे तरीके से लगा लेते हैं। चलिए यहाँ जो है हम यहाँ पर भी जो है फॉरवर्ड बायस में ले लेते हैं और यहाँ पर भी फॉरवर्ड बायस में ले लेते हैं और बीच से जो है एक और तार ले लेते हैं। अब देखिए जब एसी की जो है धारा ऊपर की ओर बढ़ रही होती है या नीचे की ओर जा रही होती है, ऐसी स्थितियों का वर्णन करते हैं। जब विद्युत धारा ऊपर की ओर बढ़ रही होती है तो हमारा D1 यानी कि पहला डायोड जो है वो फॉरवर्ड बायस में रहता है और विद्युत धारा इसमें से प्रवाहित होती है, लेकिन ये वाला जो डायोड है यह रिवर्स बायस में रहता है और इसमें से विद्युत धारा प्रवाहित नहीं होती। तो इन दोनों सिरों के बीच में हमको जो है आउटपुट मिलता है। इसके बाद में जब ये नीचे जाने लगती है, धारा ऋणात्मक हो जाती है, तो ये फॉरवर्ड बायस में आ जाता है और यह बिंदु जो है अभी भी बीच वाला बिंदु न्यूट्रल रहता है, तो हमको यहाँ पर धारा मिलने वाली होती है। और इस प्रकार से पूरी की जो है पूरी जो एसी धारा ऊपर और नीचे की ओर चल रही है वह हमें इस प्रकार से दिखाई देती है, जिसे हम क्या कहते हैं, जिसे हम दृष्टकारी का जो है पूर्ण दृष्टकारी या यहाँ पर हाँ पूर्ण तरंग दृष्टकारी जो है इस परिपथ को कहते हैं।
2019 और उसके बाद 2021 में पूछा गया यह प्रश्न है, हमारे लिए महत्वपूर्ण है और मुझे उम्मीद है कि आप ये चीज़ें अच्छी तरीके से सीख पाए होंगे। इसके बाद में फोटोडायोड के बायसिंग को प्रदर्शित करते हुए विद्युत परिपथ का रेखांकित चित्र। अब देखिए फोटोडायोड क्या होता है। फोटोडायोड एक विशेष प्रकार का जो है पीएन संधि है, जिसमें इस प्रकार की अशुद्धियां मिलाई गई हैं कि वो जो पदार्थ हैं वह प्रकाश संवेदी होते हैं। इसका मतलब ये है कि फोटोडायोड को जो है हम क्या करेंगे, फोटोडायोड को हम हमेशा रिवर्स बायस में जो है रिवर्स बायस में जो है कनेक्ट करके रखेंगे। अब फोटोडायोड को प्रदर्शित कैसे करते हैं? फोटोडायोड को प्रदर्शित करने का तरीका ये है कि इस प्रकार से यहाँ पर प्रकाश आ रहा है। अब हम क्या देखते हैं कि जब तक प्रकाश आ रहा होता है तब तक जो है रिवर्स बायसिंग में भी जो है यहाँ पर जो है परिपथ जो है पूरी तरीके से जुड़ा रहता है। लेकिन जैसे ही प्रकाश की जो है प्रकाश की उपस्थिति को काट दिया जाता है, वैसे ही यहाँ पर जो है परिपथ टूट जाता है और परिपथ टूट जाने के कारण इसके विभिन्न उपयोग हैं, जैसे कि आप जो है सुरक्षा की दृष्टि से, उसके बाद में जो है वो आपका जो लिफ्ट के दरवाजे हैं उस जगह पर, ऐसी सारी स्थितियों में जो है इसका उपयोग करते हैं। अब इसका अभिलाक्षणिक वक्र कैसा होगा? इसका अभिलाक्षणिक वक्र जो है कुछ इस प्रकार से होगा। 2019 का प्रश्न है, यहाँ पर आई और यहाँ पर आपको वी दिखाई देता है। तो हम लोगों ने बहुत सारे प्रश्न अभी देखे, अगले वीडियो में भी हम कुछ और चीज़ें डिस्कस करेंगे। तो मिलते हैं अगले वीडियो में और तब तक के लिए धन्यवाद।